Hello friends, welcome to Divy kitchen. आज की रेसिपी इडली सांभर है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने तीन कटोरी मोटे चावल लिए हैं, एक कटोरी उड़द की दाल और हाफ़ टेबल स्पून मेथी दाना। अब एक बाउल में हमने ये डाल दिया है। सब डालने के बाद इसमें हम पानी ऐड करेंगे। इसको हम चार घंटे के लिए भिगो के रखेंगे। मोटा चावल हो तो बहुत ही अच्छी बनती है इडली, स्पंजी बनती है। अब इसको हम ग्राइंड कर लेंगे और आठ घंटे के लिए फर्मेंट करने के लिए रख देंगे। अगर आपका फर्मेंट नहीं हो पा रहा है आठ घंटे में तो आप इसको ओवरनाइट के लिए भी रख सकते हैं। तो ये देखिए चार घंटे बाद कितना फूल गया, इसको हम इसका पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, इसको हमने कुकर में रख दिया है, ढक्कन लगा के हमने धूप में रख दिया है। ये देखिए हमारा फर्मेंट हो गया है। अब इसके अंदर हम नमक डालेंगे। नमक हमने आधा टीस्पून डाला है। इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसके अंदर हम इनो डालेंगे। हमने पूरा एक पैकेट इनो डाल दिया है इसमें। इनो डाल के थोड़ा सा पानी डालेंगे और एक ही डायरेक्शन में मिलाएँगे इसको। इनो की जगह बेकिंग पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट करना मत भूलिएगा। तो ये देखिए हमारा बैटर अब तैयार हो गया है। ये देखिए हमने पहले ही गैस पे इडली स्टैंड चढ़ा दिया था और पानी देखिए बॉईल हो रहा है। अब इडली प्लेट में हमने घी को अच्छे से स्प्रेड कर लिया है और अभी हम अपना बैटर डाल देंगे। आज सुबह मेरे को मन था इडली खाने का, तो देखिए मम्मी ने आज रात में बना दिया और हमारे मेथड से इडली बनाई है, बहुत ही स्पंजी और बहुत ही अच्छा बनता है। अब हम इडली वाले स्टैंड में हम इडली प्लेट रख देंगे और इसको ढक देंगे। इसको मीडियम फ्लेम में पकाएँगे और देखिए अब इसको हम ना कांटे वाले चम्मच से या टूथपिक से चेक करेंगे। देखिए हमारी इडली हो गई है। इसको हमने ठंडा कर लिया है, इसको हमने फिर स्पून से निकाल लिया है। देखिए कितनी स्पंजी और अच्छी बनी है। अब हम चटनी की तैयारी करेंगे। अब हमने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई के अंदर हमने थ्री फोर टी स्पून ऑयल डाल दिया है। इसके अंदर हम सूखी लाल मिर्च डाल देंगे तो और चने की दाल डालेंगे फाइव टी स्पून और इधर उड़द की दाल डाला है हमने फोर टी स्पून। इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। अब हम मिक्सी का जार लेंगे। इसके अंदर हमने धनिया डाल दी है, हरी धनिया। अब कड़ी पत्ता डाल देंगे और इधर हमने मूंगफली रोस्ट कर ली है, उसके छिलके उतार लिए हैं और हमने अदरक ले लिया है कट करके, सूखी लाल मिर्च ली है दो ठो। हमारे घर तीखा कम पसंद करते हैं, आप चाहे तो ज़्यादा ले सकते हैं। अब हमने जो रोस्ट किया था इसको डाल देंगे। इसको, इसके अंदर अब हम नारियल का बुरादा डालेंगे। कोई नारियल छीलने की, तोड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस नारियल का बुरादा डालेंगे। और घरों में तो होता ही है नारियल का बुरादा। इसको हमने वन बाउल लिया है।
और साउथ इंडियन फ़ूड वैसे भी बहुत हेल्दी होते हैं, ज़्यादा सामान नहीं लगता है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी आता है। अब इसके अंदर हम नमक ऐड करेंगे। नमक हमने आधा टीस्पून लिया है, इसको हम डाल देंगे। अब हमने इसके अंदर चीनी भी ऐड की है वन टीस्पून। इससे टेस्ट और बढ़ जाता है, खाने में अच्छा लगता है। अब इसके अंदर हमने one teaspoon lemon juice add किया है। अगर आपके पास लेमन जूस ना हो तो आप इमली ऐड कर सकते हैं। अब इसके अंदर हमने पानी ऐड किया, कर दिया है। अब इसको हम ग्राइंड करेंगे। तो देखिए अब इस तरह से हुआ है, इसके अंदर हम फिर पानी ऐड करेंगे और फिर ग्राइंड करेंगे। ये देखिए हमारा ये चटनी तैयार हो गया है। अब इसको हम तड़का लगाएँगे। गैस पर कढ़ाई चढ़ा दी है, तेल डाल दिया है, गर्म हो गया है तो राई डाल दी है और सूखी लाल मिर्च डाल दी है, कड़ी पत्ते। अब इसको हम चटनी के ऊपर डाल देंगे। ये देखिए हमारी इडली के साथ खाए जाने वाली चटनी तैयार है। बहुत ही अच्छी दिख रही है, टेस्टी बहुत है। इडली के साथ तो बहुत ही अच्छी लगती है। अब हम सांभर की तैयारी करेंगे। यहाँ हमने अरहर की दाल मतलब तुअर की दाल हमने रेडी कर ली है। इसके अंदर हमने लौकी और गाजर डाला है, सूखी लाल मिर्च ली है, टमाटर लिया है, कड़ी पत्ते लिए हैं, प्याज लिया है, चार ठो कट कर लिया है और ये इमली का हमने रस लिया है और सांभर मसाला लिया है एवरेस्ट का, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, आपके वहाँ जो भी मिलता हो। अब हमने यहाँ पे राई ले ली है। अब हम यहाँ पे गैस पे कढ़ाई चढ़ा दिए हैं, तेल डाल दिया है, तेल गर्म हो गया है तो राई डाल दी है। अब इसके अंदर हमने सूखी लाल मिर्च डाल दी है। अब प्याज डालेंगे, इसको थोड़ा सा सुनहरा कलर लाएँगे, फ्राई करेंगे अच्छे से। अब ये देखिए, ये अब थोड़ा फ्राई हो गया है तो अब जो है हम इसके अंदर टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर थोड़ा सा हो जाएगा तब इसके अंदर हम सांभर मसाला ऐड करेंगे। हमने एवरेस्ट का सांभर मसाला दो पाउच लिया है, इसको अच्छी तरह से डाल के मिक्स कर लेंगे। अब हम दाल के अंदर इमली का जूस डाल देंगे और फिर कढ़ाई के अंदर हमने ये दाल डाल दी है और इसके अंदर जब बॉईल आ जाएगा इसका मतलब ये कुक हो गया है। हमने दाल में लौकी और गाजर डाला है, आप कोई भी सब्ज़ी यूज़ कर सकते हैं। अब इसके अंदर हमने नमक डाल दिया है। ये देखिए हमारा South Indian famous idli sambar ready है। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।